नमस्कार, आप सभी का स्वागत करती हूं bharat 24 पर। मैं हूं आपके साथ पूर्णिमा मिश्रा और वक्त है dahaad का। क्या उत्तर, क्या दक्षिण, क्या पूरब, क्या पश्चिम। एक वक्त था जब पूरे हिन्दुस्तान पर एक ही पार्टी का शासन था और एक आज का दौर है। देश के हर कोने से कभी कांग्रेस के नेताओं की नाराजगी या फिर उनके इस्तीफे की खबर सामने आती है। देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस को एक के बाद एक कई झटकों का सामना करना पड़ रहा है। बीते 10 सालों से सत्ता से बाहर पार्टी के लिए 2024 का चुनाव कोई बेहतर पिक्चर दिखाता नजर नहीं आता। हालत यह है कि अभी सिर्फ दो चरणों का चुनाव संपन्न हुआ और बीजेपी को सूरत लोकसभा सीट पर जीत भी हासिल हो गई, क्योंकि यहां से कांग्रेस के उम्मीदवार ने अपना नॉमिनेशन ही वापस ले लिया। आज पुरी से कांग्रेस की उम्मीदवार Sucharita Mohanty ने चुनाव लड़ने से मना किया तो वहीं पुरी से 1800 किलोमीटर दूर दिल्ली में लवली सहित कांग्रेस के पांच नेताओं ने बीजेपी का दामन थाम लिया है। आइए सबसे पहले वार पलटवार का जिक्र और उसके बाद सवालों को लेकर करेंगे चर्चा।
Uh, party had given me the ticket, but I returned the ticket because the because party was not able to fund me. Um, then another um, reason is uh, the in my seven assembly segments, in some of the seats, uh, winnable ca- candidates have been haven't been given the ticket. Instead, some weak candidates have got the ticket. So it was not possible for me to campaign with these two conditions.
तमाम लोगों ने कहा कि आपको घर नहीं बैठना है। मैंने ईमानदारी से फैसला सोचा था कि इस्तीफा देने के बाद घर बैठूंगा। उन तमाम लोगों ने कहा कि आपको घर नहीं बैठना है, दिल्ली और देश की लड़ाई को लड़ने के लिए एक ऐसी सशक्त पार्टी में जाना है और उसमें दिल्ली के लोगों की लड़ाई जो है आपको लड़नी है। तो इसलिए हम तमाम साथियों ने, और हम केवल आज हम ये पांच साथी नहीं हैं, एक लंबा काफिला है जिन्होंने ये तय किया है। आने वाले समय में आप देखोगे कि नरेंद्र मोदी जी, नड्डा जी, अमित शाह जी का धन्यवाद करते हुए हम निश्चित रूप से दिल्ली के लोगों की लड़ाई भारतीय जनता पार्टी में रह के मजबूती के साथ जो है हम लोग लड़ेंगे।
और आइए कुछ सवालों का जिक्र करती हूं जिनके इर्द गिर्द dahaad की चर्चा आज घूमती हुई नजर आएगी। सबसे पहला सवाल यह है कि इंदौर के बाद पुरी क्यों नहीं बदल रही है कांग्रेस की सूरत? कांग्रेस में घमासान, क्या बीजेपी की राह आसान? क्या गठबंधन की गांठ कर रही है कांग्रेस को कमजोर? कांग्रेस में टूट पर नेतृत्व मौन, लेकिन जिम्मेदार कौन? कांग्रेस पर डबल अटैक, सरेंडर और टूट से सेटबैक।